बात करने वाले हैं के kkalpana industries Ltd के बारे में, जो कि एक प्लास्टिक सेक्टर की इंडस्ट्री है और प्ला-, प्लास्टिक से संबंधित पॉलीमर कंपाउंड्स, पॉलीएथिलीन वगैरह ये कंपनी बनाती है। कंपनी में फिलहाल काफ़ी अच्छी खासी गिरावट दर्ज की गई है, मतलब अच्छी खासी गिरावट देखी गई है इस कंपनी में। अब प्रॉब्लम यह है कि रिटेल इन्वेस्टर्स, जो छोटे-छोटे इन्वेस्टर्स हैं, हमारे यूट्यूब फैमिली है और भी बहुत सारे हैं जो इसमें हाइपर बाइक कर रखा था उन्होंने, उनको काफ़ी अच्छा खासा मतलब लॉस हो रहा है। तो अभी क्या करना चाहिए उन लोगों को? देखो इस दोस्तों, देखो दोस्तों इस वीडियो में हम आज मतलब ये चीज़ जानने की कोशिश करेंगे कि कंपनी में एक्चुअल में चल क्या रहा है, एक्चुअल में गिरावट हो क्यों रही है, गिरावट कब तक होगी, क्या कंपनी दोबारा बाउंस बैक मारेगी, क्या हमें इसको होल्ड करना चाहिए, कंपनी क्या, क्या प्रोडक्ट्स बनाती है, क्या क्या इंडस्ट्री में यूज होता है, और भी बहुत सारी चीज़ें हैं, बहुत सारे फंडामेंटल्स हैं जो कि हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। सो, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट ये रहेगी कि आप, अ, चैनल को अभी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें अगर आप फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो, और ताकि आपके पास नोटिफिकेशन भी आता रहेगा। तो यहाँ पर हम सबसे पहले दोस्तों बात करेंगे प्रोडक्ट्स की, कंपनी एक्चुअली में क्या मैन्युफैक्चर करती है। तो यहाँ पर हम प्रोडक्ट्स में देखेंगे आप केबल कंपाउंड्स। केबल जो होते हैं दोस्तों उसमें प्लास्टिक होती है, ठीक है, उसकी ऊपर वाली जो लेयर होती है उसमें प्लास्टिक होती है, तो वो जो क-, प्लास्टिक जो है जिस कंपाउंड से बनती है वो केबल कंपाउंड्स कंपनी बनाती है। Antifab footwear components, footwear, footwear compounds, footwear में सोल्स और रेक्सिन आजकल सिंथेटिक मटेरियल यूज होता है, प्लास्टिक जैसा, प्लास्टिक का ही होता है, और सोल भी पीवीसी वगैरह का होता है, तो वो भी कंपनी बनाती है। Engineer plastic automobiles, engineering plastic होती है और एक ऑटोमोबाइल्स में यूज होती है, इंजीनियर प्लास्टिक अप्लायंस में, ठीक है। तो इस तरीके से कंपनी जो प्लास्टिक बनाती है वो इन इन चीज़ों में यूज होती है। आप यहाँ पर स्क्रीन पर देख पा रहे हो, अ, ठीक है, ये आप देखोगे इंसुलेटर वगैरह में, इलेक्ट्रिकल में भी यूज होती है, ठीक है। तो इस तरीके से कंपनी का जो फुटवेयर इसका कंपाउंड है दोस्तों, आप देख सकते हो यहाँ पे ये पीवीसी के कंपाउंड्स हैं। पीवीसी कई तरीके की होती है, केबल्स वगैरह में यूज होती है, ठीक है। आप देख सकते हो यहाँ पे ये कंपाउंड्स है कंपनी के। तो, अ, कंपनी जो है, अ, लीडरशिप रखती है कंपनी इस चीज़ में। The company is the largest polymer compounder in the in India with market leadership. Largest polymer compound है और लीडरशिप है मार्केट में, ठीक है। इन पीई कंपाउंड्स, पी क्या है दोस्तों, पॉलीएथिलीन। यहाँ पर कंपनी ने मेंशन कर रखा है कल्प, के Kalpana industries limited engaged in the manufacturing and sales of poly vinyl chloride, PVC जिसको बोलते हैं, और पॉलीएथिलीन। पी क्या है, polyethylene. Antifab and EP compounds, the company mainly caters to wires and cables, packaging, footwear and consumer durable industry. तो कई इंडस्ट्री में कंपनी का प्रोडक्ट्स यूज होता है दोस्तों। अब हम बात करते हैं कंपनी के फंडामेंटल्स की। किसी भी कंपनी के फंडामेंटल्स बहुत ज़रूरी होते हैं दोस्तों, वहाँ से हमें पता चलता है कंपनी क्या परफॉर्मेंस कर रही है। मार्केट कैप इसका 150 करोड़ का है, करंट प्राइस इसकी 16 रुपीज़ है, स्टॉक का पी 8.74 है, और यहाँ पर हमारा इंडस्ट्री का पी देखते हैं तो 28 है। तो स्टॉक का पी काफ़ी अच्छा है यहाँ पर अभी फिलहाल।
आरओसी और आरओई अच्छा अच्छा नहीं है, मतलब बहुत कम है। तो इससे हमें एक चीज़ क्लियर हो जाती है कि कंपनी का आरओई और आरओसी अगर अच्छा नहीं होता है, अच्छे से मतलब यहाँ पर सत्तर परसेंट से नीचे आरओई और इक्कीस परसेंट से नीचे आरओसी होता है तो वो अच्छा नहीं माना जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर हम एक चीज़ क्लियर हो जाती है कि इस कंपनी की सेल्स जो है वो ग्रोथ नहीं कर रही है। कंपनी का आरओसी और आरओई सेल्स के ऊपर डिपेंड करता है, सेल्स अच्छी होती है तो कंपनी का <coughs> आरओसी और आरओई भी अच्छा होता है। इंट्रिंसिक वैल्यू 9.88 है, डेट कंपनी के पास 23 करोड़ का है और रिजर्व कंपनी के पास 14.8 करोड़ का है। तो कंपनी के पास कर्जा भी है, रिजर्व कम है कंपनी के पास। करंट लाइबिलिटीज फिफ्टी, फिफ्टीन पॉइंट फोर करोड़ की है। करंट एसेट्स कंपनी के पास 24.8 करोड़ के हैं। कंपनी के पास एसेट्स ज़्यादा हैं, लेकिन कंपनी के पास जो एसेट्स हैं उनसे बहुत कम रिटर्न जनरेट कर पा रही है, 1.16% का। जैसे कि मैंने आपको बताया था कि कंपनी की सेल्स जो है यहाँ पर माइनस में चल रही है और यही वजह है जिसकी वजह से कंपनी के आरओई और आरओसी हमको अच्छे देखने को नहीं मिल रहे हैं। कंपनी के पास अगर हम कैश की बात करते हैं, कैश इक्विवेलेंस कुछ भी नहीं है यहाँ पर, 0.23 करोड़ का है और डेट बहुत ज़्यादा है और प्रमोटर्स की होल्डिंग 74.8% की है। तो हमने यहाँ पर देखा कंपनी के पास केवल एक ही फिलहाल हमें अच्छी चीज़ देखने को मिल रही है और वो ये है कि कंपनी के पास 74% की हिस्सेदारी है प्रमोटर्स के पास, ठीक है। बाकी और इसमें क्या खराबी है, कंपनी के पास डेट ज़्यादा है और सेल्स नहीं हो रही है, जिसकी वजह से आरओसी और आरओई भी सही नहीं है और स्टॉक का पी सस्ता है जो कि अच्छी चीज़ है। तो पी और प्रमोटर्स की होल्डिंग काफ़ी अच्छी यहाँ पर देखने को मिल रही है। प्रूफ के तौर पर हम यहाँ पर देखना चाहेंगे कंपनी की सेल्स जो है दोस्तों, तो जून 2019 में कंपनी की सेल्स जो है 494.82 करोड़ की थी और उसके बाद कंसिस्टेंसी इसमें डाउनफॉल देखने को मिला। बीच में सितंबर 2021 में पाँच सौ बयासी करोड़ की हुई थी और उसके बाद 12 करोड़, 4 करोड़, 100 करोड़, ठीक है। तो ये एक मतलब कंसिस्टेंसी नहीं रहती इस कंपनी की सेल्स में, जिसकी वजह से क्या है कंपनी कुछ कंपनी में उतार चढ़ाव बहुत ज़्यादा देखने को मिल जाते हैं। कंपनी के चार्ट को भी अगर हम देखते हैं तो वहाँ पर इसका सीधा इफेक्ट कंपनी के मार्केट में देखने को मिलता है, कंपनी के चार्ट में देखने को मिलता है। मैं यहाँ पर मैक्सिमम चार्ट ओपन करता हूँ यहाँ पे, तो आप देख सकते हो कि कंपनी में बहुत ज़्यादा उतार चढ़ाव हमें देखने को मिलते हैं। एकदम से शेयर ऊपर जाता है, एकदम से शेयर नीचे आता है। अभी मैं आपको बता दूं, ये के kkalpana industries जो है डी डे प्लास्टिक कंपनी की पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन कंपनी है और डी डे प्लास्टिक कंपनी जो है इसकी सब्सिडरीज कंपनी है। मैं आपको यहाँ पर दिखा भी सकता हूँ, स्क्रीन पर आप देखोगे तो 319 एम्प्लॉइज इस कंपनी में काम करते हैं। और सब्सिडरी की बात करते हैं तो D Dev D Dev plastic industry limited, plastic processor and exporter private limited इस कंपनी की सब्सिडरीज कंपनी है। अब हम बात करते हैं मेन मुद्दे की कि जिन लोगों ने इसको हाइपर बाय किया था यहाँ कहीं पे या फिर यहाँ कहीं पे बाय किया था, उनको क्या करना चाहिए। तो जैसा कि आपने देखा दोस्तों, कंपनी के काफ़ी पुरानी कंपनी है, उन्नीस सौ पचानवे से कंपनी अभी तक टिकी हुई है मार्केट में। तो कंपनी ने बहुत सारे उतार चढ़ाव देखे हैं। बाकी मैं बात करता हूँ कंपनी को क्या हम लंबे समय के लिए होल्ड कर सकते हैं? बिल्कुल नहीं कर सकते दोस्तों।
इस कंपनी को लंबे समय की होल्ड करने की बिल्कुल मत सोचना। और मैं आपको बता दूं, इसमें बाय मत कीजिएगा तो बेटर रहेगा। बाकी जो लोग पहले से फंसे हुए हैं उनको क्या करना है, उनके लिए मैं आपको बता दूं, मान लीजिए आपने यहाँ कहीं पर हाइपर बाय किया था और आपको अभी गिरावट हो चुकी है काफ़ी, तो आपको अच्छा खासा लॉस भी हो रहा होगा, यहाँ पर आप देख सकते हो, ठीक है। तो कोई दिक्कत नहीं है, आपने यहाँ पे लॉस हो रहा है तो कोई दिक्कत नहीं है, आप इसको होल्ड कर सकते हो। अब मैं आपको होल्ड करने की क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि प्रमोटर्स के पास काफ़ी होल्डिंग है, ठीक है, प्रमोटर्स के पास काफ़ी होल्डिंग है। रही बात सेल्स की, सेल्स अभी कंपनी की नहीं हो पा रही है। अगर सेल्स अच्छी इंक्रीज होती है तो कंपनी का आरओसी और आरओई भी अच्छा हो जाएगा, कंपनी के पास डेट भी खत्म हो जाएगा कंपनी का, और कंपनी के पास जो डेट है वो भी खत्म हो जाएगा और रिजर्व भी कंपनी के पास बढ़ जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से इससे पहले भी आप देख सकते हो कई बार बीच बीच में ऐसी भयंकर गिरावट देखने को मिली है, तो कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ से शेयर बाउंस बैक मारेगा, थोड़ा सा टाइम लेगा लेकिन शेयर बाउंस बैक मारेगा जरूर, ठीक है, क्योंकि कोई कंपनी नहीं है, नई कंपनी नहीं है जो बाउंस बैक नहीं मारेगा। इससे पहले भी इसने कई बार ऐसे झटके दे रखे हैं, तो आपको परेशान नहीं होना है दोस्तों। अगर आप लोग लॉस में चल रहे हो, सत्तर अस्सी परसेंट के लॉस में, तो आपको शेयर बेचना नहीं है, आप इसको होल्ड कीजिए, ठीक है। शेयर बाउंस बैक मारेगा और जब आप प्रॉफिटेबल हो जाओ तो आप इसको बेच करके निकल जाना, क्योंकि जब उन्नीस सौ पचानवे से अब तक कंपनी ने केवल पाँच सौ नौ परसेंट का रिटर्न दिया है, तो हम इससे अब कोई उम्मीद ज़्यादा नहीं कर सकते, ठीक है। तो हम इसको लंबे समय के लिए होल्ड नहीं करेंगे, शॉर्ट टर्म के लिए आप इसमें से प्रॉफिट बनाओ और निकल जाओ, ठीक है दोस्तों। तो वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, कमेंट्स करके बताइएगा किसके पास कितने शेयर है और किस प्राइस पर है। मैं आपको एक चीज़ और बता दूं, विजय केडिया जी बताते हैं, विजय केडिया बताते हैं, अगर किसी कंपनी को 10 साल 20 साल हो गए मार्केट में और कम मान लीजिए 10 साल हुए हैं या 5 साल हुए हैं कंपनी को, तो हम उसको लंबे समय के लिए होल्ड करने की सोच सकते हैं। अगर किसी कंपनी को 30 साल हो गए मार्केट में आए हुए, 25 साल हो गए मार्केट में आए हुए, 20 साल हो गए, अब तक उसने कोई रिटर्न नहीं दिया है, तो कहीं ना कहीं उसके डीएनए में है कि वो कंपनी अपने आप के मैनेजमेंट को संभालना नहीं चाहती या फिर कुछ ग्रो करना नहीं चाहती, ठीक है, ऐसा कुछ वो बोलते हैं। तो इसलिए मैं आपको बोल रहा हूँ इसको लंबे समय के लिए होल्ड नहीं करना है, प्रॉफिट जब हो जाए आपको, प्रॉफिटेबल जब हो जाए उसके बाद निकल जाना। So thanks for watching and subscribe. आप।